Welcome to the channel ATP Mantra guys, this is Priyank. इस वीडियो में ब्रिटिश वॉइसरॉय के बारे में जानेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं लॉर्ड कैनिंग से रिलेटेड वीडियो होने वाला है। साथ ही साथ लॉर्ड एल्गिन को जानेंगे, लॉर्ड लॉरेंस, लॉर्ड मेयो और नॉर्थब्रुक के बारे में सारी चीज़ें जानेंगे। जो बुक का हम रेफरेंस ले रहे हैं वो है लूसेंट। लूसेंट की जो जीएस की बुक आती है तो उसका उसमें क्या क्या चीज़ें जो ब्रिटिश वॉइसरॉय के बारे में दिया गया है तो वो हम पढ़ने का यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं। तो वही जो सीरीज़ है उसे कंटिन्यू कर रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर ट्रिक्स के साथ साथ कुछ ऐसी जानकारियाँ बताऊंगा बिल्कुल, जिससे कि चीज़ें आपको याद रहेंगी। वीडियो नंबर एट है, तो इससे पहले ऑलरेडी सात वीडियो आ चुके हैं, तो आप देख सकते हैं हमारी जो है डिस्क्रिप्शन में जाके और प्लेलिस्ट में जाके आप जो है चीज़ों को देख सकते हैं। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं ब्रिटिश वॉइसरॉय को, यानी कि इससे पहले हम कवर कर चुके हैं गवर्नर जनरल को, ठीक है। तो एक मोटा मोटा आइडिया मैं आपको ये बता दूं कि जो गवर्नर जनरल हैं, जो वाइसराय हैं, ये पोस्ट एक ही है, लेकिन टाइम टू टाइम इनमें चेंजेस हुए हैं। जैसे कि वाइसराय आज के बाद से जो है अभी सारे वाइसराय चलेंगे, लेकिन इससे पहले गवर्नर जनरल चला करते थे। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो गवर्नर जनरल होता था, ये जो है जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसके अधीन होता था। अब जो ये वाइसराय चलेंगे ये जो है ब्रिटिश ताज के अधीन हो जाएंगे। ऐसा क्यों हुआ मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा हम फ्लैशबैक में जाना चाहेंगे और देखेंगे कि ये कहानी स्टार्ट कहाँ से होती है। सत्रह सौ सत्तावन में जैसे कि आपको पता है प्लासी का युद्ध हुआ, वहीं से जो है अंग्रेज़ों का आधिपत्य स्टार्ट होता है। उसके बाद हम जो है अट्ठारह सौ सत्तावन में चले गए, ठीक है। कैसे कैसे हम ये जो सीरीज़ है कंटिन्यू कर रहे हैं, अगर आपने प्रीवियस वीडियोस देखे हैं तो आपको बहुत ही आसानी से समझ आ जाएगा, नहीं भी आएगा तो कोई बात नहीं, मैं आपको समझा रहा हूँ कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था बंगाल में ना, तो वहाँ से जो है अंग्रेज़ों ने धीरे धीरे कब्जा करना स्टार्ट कर दिया। तो हम जो है सत्रह सौ सत्तावन से अट्ठारह सौ सत्तावन तक चले गए। तो इसी टाइम पीरियड के दौरान आपको बंगाल का गवर्नर देखने को मिलेगा, साथ ही साथ बंगाल का गवर्नर जनरल देखने को मिलेगा और जो है भारत का गवर्नर जनरल देखने को मिलेगा। यानी कि इतिहास के अंतर्गत गवर्नर और गवर्नर जनरल जो है हम सत्रह सौ सत्तावन से अट्ठारह सौ सत्तावन के बीच में ही पढ़ते हैं और हम देखते हैं कि ये इसी टाइम में जो है, इसी टाइम पीरियड के दौरान जो है एग्जिस्ट करते थे। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि बंगाल का गवर्नर कौन था, यानी कि पहला बंगाल का गवर्नर कौन था। तो बिल्कुल जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो रॉबर्ट क्लाइव था। इसी तरह बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था, ये जो है अपने आप में वॉरेन हेस्टिंग था। और अगर क्वेश्चन आएगा कि भारत का गवर्नर जनरल कौन था जी पहला, तो वो जो था वो विलियम बेंटिक था। तो रॉबर्ट क्लाइव के बारे में सेपरेट वीडियो बना चुके हैं, वॉरेन हेस्टिंग के बारे में भी बना चुके हैं और विलियम बेंटिक के बारे में भी बना चुके हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में कुछ ऐसी ट्रिक्स मैंने आपके साथ शेयर की हैं कि आपको हमेशा के लिए याद होंगे। तो बिल्कुल आप चेक कीजिए, आपको जो है अपराइट कॉर्नर पर भी पॉपअप हो रहा होगा लिंक, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो अट्ठारह सौ सत्तावन तक अब हम आ चुके हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए हम उन्नीस सौ में चले जाएंगे और उन्नीस सौ सैंतालीस यानी कि आज़ादी तक, ठीक है। तो अब अट्ठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक अगर आप ये वाला टाइम पीरियड देखेंगे तो इसमें आपको देखने को मिलेंगे वायसरॉय, ठीक है। गवर्नर, गवर्नर जनरल, भारत का गवर्नर जनरल हो गया, फिर उसके बाद ये वायसरॉय हो गया। ये चीज़, ये पोस्ट एक ही है अभी भी, फिर भी मैं यही कह रहा हूँ, है ना। तो अब जो है अट्ठारह सौ सत्तावन के बाद से ये जो है वायसरॉय कहना लेने सॉरी कहलाने लगेंगे, ठीक। अब क्वेश्चन ये आएगा कि पहला वायसराय कौन था? तो पहला वायसराय जो था वो लॉर्ड कैनिंग था, जिसके बारे में आज का वीडियो होने वाला है। तो अब हम अट्ठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ तक, मैं यहाँ पर फिर से आपको बता देता हूँ, अट्ठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ तक अब हम जो है वायसराय को कवर करने वाले हैं। तो इस इसी से संबंधित मैं आगे आपको ट्रिक्स भी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अब अपनी ट्रिक्स पर आ जाते हैं। जैसे कि अब तक हम करते हुए आ रहे हैं, ट्रिक्स के थ्रू ही हमने सारे कवर किए थे, इसमें भी, क्योंकि अब हम वॉइसरॉय पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब आप गवर्नर जनरल को सेपरेट रख लीजिए, वॉइसरॉय को स्टार्टिंग से करते हैं, यानी कि एक नए तरीके से, ठीक है। तो वॉइसरॉय में जो ट्रिक हमारे यहाँ पर बनने वाली है थोड़ी सी फनी है, ठीक है, याद करने का तरीका मात्र है, वो क्या है आप देखिए। मैं कहूँगा कि कनिंग कर रहा लेटे लेटे, बालों में लगा रहा रिबन, डफर कहीं का, डाउन टू एल्गाई है साला दुर्जन, ठीक है। तो इस तरीके से एक बंदा है जो कनिंग कर रहा है, यानी कि लेटे लेटे कनिंग करता है, वो धूर्त मक्कार है। कनिंग का मतलब होता है मक्कार, धूर्त, चालाक। तो वो कनिंग कर रहा है लेटे लेटे, बालों में लगा रहा है रिबन, अच्छा डफर है ना, डफर कहीं का, डाउन टू अलगाई है साला दुर्जन, ऐसा कह रहा हूँ मैं। अब यहाँ से क्या क्या चीज़ें हैं देखिए, कनिंग से मैं यहाँ पर रिलेट करूँगा लॉर्ड कैनिंग को, एग्जैक्टली जिसके बारे में आज का वीडियो होने वाला है, यानी कि पहला वॉइस राय तो यही है, है ना। इसके बाद मैंने कहा कनिंग कर रहा लेटे लेटे, लेटे लेटे से आप यहाँ पे ले लेंगे लॉर्ड लिटन को, यानी कि लॉर्ड कैनिंग के बाद जो टाइम आएगा वो लॉर्ड लिटन का आएगा। इसके बाद देख लीजिए आप, बालों में लगा रहा रिबन, रिबन से यहाँ पर मैं रिलेट करूँगा लॉर्ड रिपन को, रिबन रिपन कह दिया। डफर कहीं का, तो डफर, डफर वर्ड से मैं रिलेट करूँगा यहाँ पर लॉर्ड डफरिन को, आप देख सकते हैं। डफर कहीं का डाउन, डाउन से मैं यहाँ रिलेट करूँगा लॉर्ड लैंसडाउन को, और इसी तरह डाउन टू एल्गाई, और यहाँ पर आ जाएंगे हमारे जो एल्गाई है यानी कि लॉर्ड एल्गिन टू। इसके बाद है, है साला दुर्जन, दुर्जन से यहाँ पर हमें रिलेट करना है करजन को, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक तरीके से जितने भी वायसराय हुए हैं ना उनका क्रम है। लॉर्ड कैनिंग, कैनिंग के बाद लिटन आएगा, लिटन के बाद रिपन आएगा, रिपन के बाद डफरिन, इस तरीके से लैंसडाउन, देन देन ऐसे। तो ये एक ट्रिक है, ऐसे आप याद कर सकते हैं, इनका क्रम याद कर सकते हैं एटलीस्ट। ऑल गुड, आगे बढ़ते हैं। लॉर्ड कैनिंग के बारे में जानेंगे। देखिए लॉर्ड कैनिंग का जो टाइम पीरियड है अपने आप में अट्ठारह सौ छप्पन से लेकर बासठ में है, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग, आपको डेट यहाँ पर अट्ठारह सौ छप्पन सत्तावन, आपको एक डेट बिल्कुल यहाँ पर दिखेगी अट्ठारह सौ सत्तावन।
अब बहुत ही सीधी सी बात है, जब जब हम वॉइसरॉय की बात करेंगे पहला वॉइसरॉय लॉर्ड कैनिंग हमारे माइंड में आ जाना चाहिए। साथ ही साथ जब हम कैनिंग की बात करेंगे तो अठारह सौ सत्तावन की डेट भी हमें याद आ जानी चाहिए, ठीक है। अब अठारह सौ सत्तावन प्रत्येक बच्चा जो इतिहास का छात्र है वो इस डेट को बहुत ही भली भांति जानता है। कैसे, क्यों जानता है? क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में ही तो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, है ना। पहला जो स्वतंत्रता संग्राम है वो अठारह सौ सत्तावन में ही हुआ था इंडिया का, ठीक। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या, कि अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ हमें पता है। इस दौरान महाक्रांति हुई और साथ ही साथ महालेखा पद, ऐसे याद करें महाक्रांति। आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन में जो है क्रांति हुई थी, है ना, जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम हुआ था उसके लिए क्रांति हुई थी। और साथ ही साथ जब मैंने महाक्रांति कहा तो आप महालेखा पद भी याद कर लीजिए। यानी कि अब क्वेश्चन ये बनेगा कि महालेखा पद का सृजन किसने किया था? एक महालेखा परीक्षक का पद होता था, तो इसका जो सृजन किया था वो लॉर्ड कैनिंग ने ही किया था। कब किया था? अठारह सौ सत्तावन में किया था। तो ये दो पॉइंट यहाँ पर निकल के आते हैं। अब देखिए क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन में जब ये क्रांति हुई थी ना, यानी कि जो संग्राम हो गया था, स्वतंत्रता संग्राम की बात कर रहा हूँ मैं, तो इस दौरान क्या हुआ था कि जो कंपनी का आधिपत्य था उसको समाप्त कर दिया था और यहाँ पर जो है ब्रिटिश डायरेक्ट ब्रिटेन, यानी कि जो ठीक है, जिस मैं बात कर रहा हूँ इंग्लैंड की, तो वहाँ की जो महारानी थी उसके अंडर में, यानी कि वहाँ से अब पूरा रेगुलेट होता था यहाँ, यानी कि वहाँ से जो है चीज़ें स्टार्ट होती थी, ठीक है। तो इसलिए ब्रिटिश ताज के अधीन अब यहाँ पे जो है जितने भी वॉइसराय हैं वो आ जाएंगे। तो ऐसा हुआ था, ये क्रांति हुई, क्रांति के बाद जो है जो कंपनी का आधिपत्य था उसको समाप्त कर दिया, है ना। अब डायरेक्ट जो है ब्रिटिश, हम कहें कि ब्रिटिश सम्राट के अधीन जो है जो एक नया पद यहाँ पर बना दिया गया, उसको कहा कि चलो जी अब ये ना गवर्नर जनरल नहीं, इसे हम वॉइसराय कहेंगे। तो इस तरीके से लॉर्ड कैनिंग बन गया पहला वॉइसराय, ठीक है, इतनी सी बात है। तो डेट अठारह सौ सत्तावन है, यहाँ से लिया हमने महाक्रांति, साथ ही साथ महालेखा पद, यानी कि महालेखा परीक्षक का पद का सृजन लॉर्ड कैनिंग ने ही किया है। अठारह सौ सत्तावन से जस्ट ना एक साल पहले आ जाइए आप, अठारह सौ छप्पन। इसमें क्या हुआ, इसमें यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगी कुछ डेट्स, कुछ पॉइंट सॉरी। पहला पॉइंट है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू किया। किसने किया? अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग ने किया। साथ ही साथ पैतृक संपत्ति से संबंधित कानून भी ये लेके आया था, जिसमें धर्म परिवर्तन करने पर जो है ना संपत्ति से आप वंचित नहीं रहेंगे। अगर आप धर्म परिवर्तन भी कर देते हैं तो आपकी संपत्ति आपको मिलेगी। तो अब ये पॉइंट्स कैसे याद हों, तो बिल्कुल आसान है। देखिए मैंने कहा कनिंग कर रहा लेटे लेटे, अभी ना एक लाइन बनाई थी, तो कनिंग कर रहा लेटे लेटे, ये तो कनिंग करता था, यानी कि ये तो धूर्त मक्कार आदमी था, इसने तो विधवाओं को भी नहीं छोड़ा, ऐसे याद कीजिए, ठीक है। तो विधवाओं को भी नहीं छोड़ा, यानी कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू करने वाला यही था। ऑल गुड। साथ ही साथ आपको पैतृक संपत्ति से संबंधित कानून भी यहाँ पर ये समझ में आ जाएगा, फिर अपने आप क्लिक हो जाएगा माइंड में।
तो जिस प्रकार अठारह सौ सत्तावन से पहले हम अठारह सौ छप्पन में चले गए, अब अठारह सौ सत्तावन के जस्ट बाद आ जाइए आप, वो डेट हो जाएगी अठारह सौ अट्ठावन का साल, है ना। तो इसमें क्या क्या हुआ उसको देख लेते हैं। इसमें जो हुआ ना, कुछ पॉइंट्स यहाँ पे हैं, लाइक दंड संहिता को इसने कानून बना दिया था। अब ये दंड संहिता मैकाले की थी। साथ ही साथ एक साल बाद जो है उनसठ में क्या हुआ, ये अपराध विधान जो संहिता है इसको इसने लागू कर दिया। अच्छा, मुगल सम्राट का जो पद था वो इसी साल यानी कि अठारह सौ अट्ठावन में ही ख़त्म हुआ। एक भारत शासन अधिनियम लेके आया था ये। तो ये कुछ बातें हैं। अब ये कैसे याद हो, बहुत आसान तरीका है। देखिए अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई, ऑल गुड, महाक्रांति हुई। अब क्रांति इतनी हुई यानी कि जो स्वतंत्रता संग्राम था इतना चला, इतना क्रांतिकारी सामने निकल के आए, तो इन्हें टेंशन हो गई, है ना। तो इस वजह से इन्होंने सोचा कि यार ये ऐसा ना हो, ये बस एक कहानी है, याद करने का तरीका मात्र है। तो इन्होंने सोचा कि ऐसी क्रांतियां बार बार ना हो, तो इसके लिए हमें जो है बिल्कुल हमें तो एक ऐसा ठोस जो है ना एक दंड बनाना चाहिए। तो इसलिए इसके माइंड में आया, तो इसने दंड संहिता जो मैकाले की थी तो उसको कानून बना दिया इसने, ऐसे याद कीजिए। और ये जस्ट बाद हुआ अठारह सौ सत्तावन के बाद अठारह सौ उनसठ में, उनसठ में इसने कानून बना दिया, ठीक है, सॉरी अट्ठावन में इसने जो है, सत्तावन में जो है क्रांति हुई, अट्ठावन में इसने जो है इसको आ, कानून बना दिया, यानी कि एक दंड संहिता उसको कानून बना दिया, और उनसठ में इसने इसको लागू भी कर दिया। ये वही चीज़ अपराध विधान संहिता, ठीक है। और साथ ही साथ ये वाला पॉइंट भी ध्यान रखेंगे कि मुगल सम्राट का पद समाप्त होता है इसी साल। अब देखिए जो मुगल सम्राट है, आप देख सकते हैं कि अभी तक हैं ये, है ना, यानी कि जो ये अकबर, शाहजहाँ, जहांगीर, है ना, इन्हीं के जो ये वंशज अभी तक हैं ये, ठीक है, बिल्कुल क्रांति तक थे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक तो थे ये, बिल्कुल, है ना। तो उसके बाद ऑफिशियली अठारह सौ अट्ठावन में कि अब कोई मुगल सम्राट नहीं होगा जी, अब हम आ गए हैं, है ना, ऐसा अंग्रेजों ने कर दिया था, यानी कि इनका जो पद था उसे समाप्त कर दिया था। किसके तहत किया था? भारत शासन अधिनियम। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ये यहाँ से निकल के आता है। तो I hope आपको चीज़ें क्लियर हो रही हैं। मैं तरीके बता रहा हूँ देखिए, जिससे कि आपको ये हमेशा के लिए याद रहेंगी। अच्छा, अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, क्रांति हुई। अट्ठावन में क्या हुआ, अभी हमने कहा कि दंड संहिता जो है लागू कर दी इसने, ठीक है, मैकाले की। अच्छा, उसके बाद एक साल बाद उनसठ साठ में इसने इसको लागू भी कर दिया, यानी कि भारतीय दंड संहिता जिसे हम कहते हैं, है ना, तो वो लागू कौन करता है, यही करता है कैनिंग। कब करता है आप देख सकते हैं। उसके बाद इकसठ में क्या हुआ, अब देखिए उच्च न्यायालय अधिनियम बना। अब ये भी अच्छे से याद हो जाएगा। देखिए फिर से फ्लैशबैक में जाते हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई, अठारह सौ सत्तावन के बाद आप अट्ठावन में आ जाइए। अठारह सौ अट्ठावन में क्या हुआ, इसको महसूस हुआ कि यार एक दंड संहिता बनानी चाहिए, ये लोग तो ऐसे क्रांति करते रहेंगे, है ना, एक ठोस दंड बनाना चाहिए। तो ठीक है, मैकाले की दंड संहिता को इसने लागू कर दिया। उसके बाद उनसठ में उसने उसको जो है, सॉरी, पहले कानून बनाया और लागू प्रॉपर ये जो है अठारह सौ उनसठ से हुआ। उसके बाद अब देखिए जब दंड प्रक्रिया यानी कि एक कानून बनाए बनाया जाएगा तो उसके तहत जो है न्यायालय भी तो बनाने जाएंगे, है ना, यानी कि वो लोग जो है न्यायालय भी तो बनाएंगे, बनाएंगे नहीं बनाएंगे। अगर किसी को दंड देना है तो न्यायालय में ही तो देना पड़ेगा। तो बस यही यही पॉइंट है। तो इसी अब नेक्स्ट 1861 में जो है न्यायालयों की स्थापना हुई। बिल्कुल कलकत्ता जो कि इनके मेन मेन अड्डे थे, है ना, कलकत्ता, मद्रास और मुंबई, यहाँ पर जो है ये उच्च न्यायालय अधिनियम जो बनता है 1861 में, इसके तहत एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना कर दी जाती है। बस that's it, याद हो गए सारे के सारे पॉइंट्स आपको याद हो जाएंगे। All good. और साथ ही साथ ध्यान रखें तो इसी साल 1861 में जो है इंडियन काउंसिल एक्ट भी पारित हुआ था, साथ ही साथ पोर्टफोलियो प्रणाली भी यहाँ पे लागू हुई थी। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं, देखिए के एल एम एन, अब ये क्या चीज़ है। अच्छा, मैं आ, अगर आपको बताना चाहूँ एक ये वाला पॉइंट यहाँ पर हम एक और चीज़ मेंशन कर सकते हैं, वो कौन सी चीज़ है? देखिए क्या हुआ, जैसे कि मैंने बताया विधवा पुनर्विवाह अधिनियम ये लागू जब करता है ना, ये अट्ठारह सौ यानी कि सत्तावन से एक साल पहले करता है, है ना। हमने कहा कि कनिंग, कनिंग कर रहा लेटे, कनिंग ये तो धूर्त आदमी था, विधवाओं को भी नहीं छोड़ा, है ना। तो एक साल पहले इसने विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू किया था। यहीं पर जो है ना आप एक और जो है पॉइंट यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, डेट है 7 दिसंबर की। डेट क्या है? 7 दिसंबर की। तो इस डेट के दौरान क्या हुआ था ना कि पहला कानूनी विधवा विवाह हुआ था, कहाँ? कलकत्ता में, और ईश्वर चंद्र विद्यासागर की देखरेख में हुआ था। बस इतना सा आप ये एक और पॉइंट एडिशनल पॉइंट है, इसे भी याद कर सकते हैं, नोट, नोट डाउन कर सकते हैं। ऑल गुड, अब हम आगे बढ़ते हैं। यस, तो मैं आपको बता रहा था कैनिंग, कैनिंग के बारे में बस इतने ही पॉइंट्स हैं, ये सारे आपको याद हो जाएंगे। उसके बाद कुछ और वायसराय बने हैं। कनिंग कर रहा लेटे लेटे, कनिंग के बाद मैंने डायरेक्ट लिटन बताया था ना आपको, लेकिन नहीं, इन दोनों के बीच में भी कुछ वायसराय हैं। कौन कौन से हैं? वो ये हैं, K for Canning, L for Lawrence, M for Mayo और एन फॉर नॉर्थब्रुक। ठीक है, तो इस तरीके से चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको इन सब के बारे में बता देता हूँ बहुत ही संक्षेप में, जो बहुत ही कम कम पॉइंट्स हैं इनके बारे में, और इनको जो है हम फटाफट यहीं पर जो है कवर कर लेते हैं। ऑल गुड, चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें जो है कुछ बातें हैं, जैसे कि लॉर्ड कैनिंग, जैसे पहले मैं लिख देता हूँ क्या था, के है ना, के एल एम एन, ऐसे ही था ना, के एल एम एन, के से तो कैनिंग, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अब एल से हम पढ़ेंगे एल्गिन के बारे में। एल्गिन के बारे में क्या है, एक और यहाँ पर जो है एल्गिन है, ठीक है, ये एल्गिन तो ए से हो जाएगा, तो एल्गिन कैनिंग के बाद जो है एल्गिन आता है। इसका वर्ष ना एक ही साल का है, तो लेकिन ये जो पॉइंट है वो ये है कि वहाबी आंदोलन का दमन किया इसने। अब ये वहाबी आंदोलन क्या है, यहाँ पे देखिए, ये ना एक इस्लाम धर्म सुधारवादी आंदोलन था, ठीक है, और ये इंडिया में शुरू हुआ था बरेली, बरेली से, और सैयद अहमद के द्वारा ये शुरू किया गया था। तो एल्गिन के बारे में बस ये एक ही पॉइंट आपको देखने को मिलेगा लूसेंट में, है ना, तो वही है। उसके बाद देखिए K L M N, L L L से यहाँ पर रिलेट करेंगे किसको, एल से ना, एल से हम यहाँ पर रिलेट करने वाले हैं लॉरेंस को। <clears throat> अब लॉरेंस को जब आप याद करेंगे तो इसके बारे में ना एक चीज़ याद रखें, वो क्या रखेंगे कि लॉरेंस लाया तोहफा जल का, शानदार निष्क्रियता भी लाया और साथ ही साथ अकाल भी लेके आया। तो ऐसे आप याद करें। तो मैंने कहा तोहफा लाया जल का, तो जल देखिए पहला पॉइंट ये है, पहली समुद्री टेलीग्राफ सेवा, तो जल है ना, तोहफा जल का, जल यानी क्या है, समुद्र, समुद्र टेलीग्राफ सेवा ये लाया। और डेट आप ध्यान ध्यान रखेंगे अठारह सौ पैंसठ है। तो अठारह सौ पैंसठ में भारत और यूरोप के बीच में जो है पहली समुद्री जो टेलीग्राफ सेवा शुरू करता है वो कौन करता है, लॉर्ड लॉरेंस करता है, ठीक है, जो कि तीसरा वॉइसरॉय है। उसके बाद मैंने कहा कि साथ ही साथ ये लाया शानदार निष्क्रियता, तो शानदार निष्क्रियता क्या है, एक हस्तक्षेप नीति थी इसकी जो अफगानिस्तान के विरुद्ध थी, बस इतनी सी बात है। साथ ही साथ अकाल भी है, अकाल ऐसा ना, इसको ऐसे याद करें कि लॉरेंस लाया तोहफा जल का, शानदार निष्क्रियता और अकाल, बस दैट्स इट. तो ये सारी पॉइंट्स आपको अपने आप ही माइंड में आ जाएंगे। तो एक अकाल भी पड़ गया था इसके टाइम पे, तो इसने क्या किया कि एक अकाल आयोग बनाया और वो जो है हेनरी कैंपबेल की अध्यक्षता में बनाया था। बस सारे के सारे पॉइंट हो गए। साथ ही साथ एक और पॉइंट आप ये ले लेंगे कि भूटान का ब्रिटिश साम्राज्य पर आक्रमण हो जाता है उस टाइम पे, ठीक है। तो ये लॉर्ड लॉरेंस के टाइम पे ये एक इस प्रकार की घटना भी हो रही है यहाँ पे। चलिए ठीक है, उसके बाद जैसे कि मैंने कहा K L M N, L for Lawrence, M से हम अब मेयो को कवर करेंगे। चलिए जी मेयो के बारे में आ जाते हैं। अब मेयो भाई साहब का क्या है, ये वाली डेट याद कर लीजिए, अट्ठारह सौ बहत्तर। इसी दौरान पहली जनगणना हुई, अजमेर मेयो कॉलेज की स्थापना भी करते हैं और साथ ही साथ एक कृषि विभाग की स्थापना भी यहाँ पे होती है। साथ ही साथ जब मैंने कहा ना कि पहली जनगणना हो रही है तो आपको ये वाला पॉइंट भी मेंशन यहाँ पे करना पड़ेगा, वो ये है कि पहली जनगणना लॉर्ड मेयो करता है बहत्तर में, ऑल गुड। तो इस जनगणना के नौ साल बाद नियमित रूप से जनगणना होती है और वो लॉर्ड रिपन के टाइम में होती है, ठीक है। रिपन वही है ना, कनिंग कर रहा, लेटे लेटे बालों में लगा रहा रिबन, रिबन यानी कि रिपन। तो रिपन के टाइम में फिर नियमित रूप से होती है। तो पहली कब हो जाती है, अठारह सौ बहत्तर में। अब आप नौ साल बाद देख लीजिए, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिछहत्तर, छिहत्तर, इक्यासी, अठारह सौ इक्यासी में हो जाएगा, यानी कि नौ साल बाद, है ना। तो नियमित रूप से होती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। साथ ही साथ कुछ और बातें हैं मेयो से रिलेटेड, वो ये हैं कि वित्त के विकेंद्रीकरण की दिशा में पहला प्रयास भी इसी ने किया था। आप देख लीजिए अठारह सौ सत्तर का टाइम है और इसी की हत्या हो गई थी। एक अफगानी शेर, ठीक है, अली अफरीदी था, तो इसने इसको चाकू घोंप के इसकी हत्या कर दी थी। लास्ट में K L M N, N से नॉर्थब्रुक, ये जो है कौन से नंबर का है, पाँचवें नंबर का वायसराय। तो इसके बारे में बस एक ही चीज़ याद रखें, कूका आंदोलन हुआ था, साथ ही साथ एक नेटिव मैरिज एक्ट पारित किया था अठारह सौ बहत्तर, इसी ने ही किया था। क्यों किया था, बहुत ही आसान है, देखिए आप ऐसे याद कीजिए, नेटिव है ना मैरिज एक्ट, मैरिज तो मैरिज बुक कर, मैं कह रहा हूँ मैरिज बुक कर, बुक से आप नॉर्थ ब्रुक को पकड़ लेना, बस दैट्स इट. तो नेटिव मैरिज एक्ट जो आया था वो अठारह सौ बहत्तर में आया था। तो इस प्रकार देखिए सारे वॉइसराय हो गए हैं। तो नेक्स्ट अब हम लॉर्ड लिटन के बारे में करेंगे। आप लूसेंट की बुक देखिए, ठीक है, उसके एमसीक्यूज़ देखिए तो आपको आ, बिल्कुल आपको समझ में आ जाएंगे अब सारी चीज़ें। तो आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आ, अगले वायसराय को कवर करेंगे। सो पीस आउट दोस्तों।